गुड वानिंग आज मैं आपको असली जन्दिगी का किस्सा बतलाता हूं कि दरसल हम लोग कई लोग सोचते हैं कि हमारा जो भाग गये है वो कैसे बदलेगा या लोग हमारे बारे में बहुत सारी बाते कहते हैं लोग हमको जाए वो कंसिडर नहीं करते हैं तो यह सब चीजे हम सबके दिमाग में उठे हैं और life में कभी न कभी हम इन सब चीजेंश को face करते हैं कई बार हमें आपमान भी सहना पड़ता है ठीक है और इस सोसाइटी का हिस्सा है नॉर्मल लोग होते अपकी आस-पास वह दो ही प्रकार से इंट्रक्ट करते हैं persCo चल्भैत करने लोग आपको संख्या में कम मिलेंगे कि जब तक वो खुद पॉजिटिव नहीं होंगे पॉजिटिव वेखती इंट्रेक्ट नहीं कर पाएगा तो यह बात बहुत पुरानी है लुग कर दोनों का स्वाइब लगए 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 दसको फाइनली हम लोग ने फैमिली की सहमती से वो किया तो उस समय हुआ था कि भारती समय सेलेक्ट नहीं हुई थी वह तैयारी कर रहा थी उपर स्थी की और हमने मेरेश किया ठीके और वो बारेश के बात वह अपना उन् के अंदरी वह स्लेक्ट होगी उसमें लेकिन उसके पहले गटना गटी गटना यह थे कि हमारी एक रिलेटिव है ठीक है जो हमारी बड़े मम्मी के बड़े क्लोस रिलेटिव है वह फैमली मेंबरी हैं वो लोग तो उनकी बेटी की शादी का कुछ होता न जो बोलते हैं कि होने वाला था तो उन्होंने सबको इन्वाइट किया और मुझे भी उन्होंने फोन किया और कहा कि मेरा घर का नाम गोल्डी है गोल्डी तुम आजा ना उस दिन तारिक को बहन की वह यह होने वाला फंक्शन तो मैंने का हां हां मैं हम और भारती आते हैं बोलते नहीं नही कि नहीं यार एक तो दो कारण है तो क्या वो दूसरी जाती से हैं और लव मेरीज भी है तुमारा ना तो है तो यह सब शीजें जाने नहीं नेगर टीव इंपक्ट जाएगा चापूरा ठीक नहीं है और फिर क्या है कि जो है वो अपने समाज की तो हैं Northern कि यहां पर मेरे स्पाउस को सम्मान नहीं दे सकते लोग तो मैंने कितने एच्छे रिटेव कोई ना कोई बहाना बना लूँगा कि यह था वो था नहीं जाएंगे मैं नहीं गया फिर कुछ महीनों बाद भारती जो है वो उनका एक्जाम दिया उन्होंने रिजल्ट आया उनका मैंने भी एक्जाम दिया कि मेरा फाइनल रिजल्ट अच्छा नहीं आया भारती रिजल्ट आया शी गॉट सेलक्टेट फॉर इंडियन पुलिस सर्विसेज जो उसके कॉर्डिंग उस समय वेकेंसे काफी कम थी उनके नंबर काफी उपर थे लेकिन चुकि यूप यूपसी में क्या होता कि रेंक के कॉर्डिंग ही सब्रविस होती है और जॉब 24 बढ़ते तो उन्होंने अपना आईएस भरा इन आईपीस भरा इन आई आरेस भरा तो उ में सब्ढ़ियंग कि व्लšबंग कि OUT में क्या हुआ कि बाद में क्या हुआ कि 이것도 Olga होता है म elles इपका टो इसमें ने चेस्पान्शान सांस लेना ठीक है फिसिकल फिटने स्वीटनेश ने द्रिटा सांप उनका हुआ तो उसमें जो है वो कुछ माइनर से पारामीटर में रहे गहीँ वो तो फिर फाइनली उन्हें ने वनको आई-ई-ए-डेन असिस्टेंट कमिशनर और भॉपाल पोस्टिंग उनका हुआ अब भॉपाल में असिस्टेंट कमिशनर इस वेरी बिग तिंग डारेक्ट रिक्रूट होते हैं और यंगेस अफसर इंडिया के अंदर जो गिने चुने दो तीन यंग अफसर उनके बैच में उसमें एक भारती किया नहीं तो मैंने कहा पर वो तो दूसरी चाहती कि एंग और यह यह पूरा समाज पूरी सोसाइटी आपके Personal achievements को देखती है कि आपने personally क्या intim किया है समझ लेजिए आप कि आप जो आज महनत कर रहे हैं न पढढ़ रहे हैं जो भी effort कर रहे हैं एकजाम के तैjarी कर रहे हैं जो भी काम कर रहे हैं Basically you are building your values ठीक है और सामने वाला society जो है न वो आपकी इना देखिए भारती नहीं बदली वो जैसी मन में थी पहले वह वैसी रही एक्जाम के बाद एक्जाम के निकलने के बाद उसका बैवार किसी से नहीं बदला अपसे आप कभी मिलेंगे तो आपको रगया कि वह इतनी बड़ी अफसर है आपको कभी रेलाइज ही नहीं वह अचीज का वह कभी है हमारे गाउं के रेल्टी वह सबसे बड़े प्यार से बात को सब हर आदमी तारीफ करता है कि बहु जो है वह बहुत ही अच्छी है बिल्कुल एक रत्ती बर घमंड नहीं है वह बोलती है कि घमंड का क्या है मैं कि एक जामी तो निकाला मैंने बाकी तो सब कुछ कोई भी निकाल सकता उसको तो बात तीसी बिटा कि हमेशा फोकस कीजिए अपना वक्त बदलने पर दूसरों की बातों पर उस समय ध्यान दिया होता ना तो आदमी डिप्रेस हो गया हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता कि बिल्डिंग वर वैल्यू अपने मान को बढ़ाते रही है ठीकिरा अपने सपने के पीछे दोड़ते रही है जब तक कि वह हासिल ना हो जाए अल दी बेस्ट है वे ग्रेट डेट